Kishore Tiwari, ये अस्तित्व की लड़ाई तो अब आपके लिए वाकई बहुत कड़ी हो गई है। पार्टी का नाम चला गया, चिन्ह चला गया, अब ठाकरे नाम जिसके साथ, क्या जनता उसका साथ देगी, ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है।
देखिए पूजा जी, आ, आ, भाई बाला साहेब ठाकरे, श्रद्धेय बाला साहेब ठाकरे जी की आज शताब्दी है, तो मैं उन्हें मेरी श्रद्धांजलि देते हुए मेरा जो निवेदन है वो देता हूं कि बाला साहब रहते हुए ही बाला साहब की विरासत कौन चलाएगा, इस पर विवाद हो गया था, क्योंकि उनके भतीजे जो उत्तराधिकारी बनना चाहते थे वो वो अलग निकल गए और उन्होंने चुनाव अलग से लड़ा, लेकिन लोगों ने लोगों ने उद्धव जी को उत्तराधिकारी चुना। चलिए ठीक हुआ। और वो अभी कैसा हुआ है कि आ, पिछले कुछ दिनों से यह विवाद का विषय है कि वही उद्धव जी ने हिंदुत्व छोड़ दिया है, आ, अपनी विचारधारा को त्याग दिया है। तो अब आपने कहा कि हमारी पार्टी छीन ली या चिन्ह छीन लिया, यह सब हुआ है, ये तो सत्य है, हमने वो आह्वान लिया है। लेकिन एक बहुत बड़ी बात है कि आपने ही कहा वो कि सामाजिक न्याय के लड़ाई में हमने उन पार्टियों से, विचारधाराओं से जोड़ा है जो कट्टर हिंदुत्ववादी नहीं है। तो यह लाइन हमने ली है। तो अब दूसरी बार उद्धव जी को यह चैलेंज मिला है कि उनको अपना अस्तित्व फिर से बताना है। ऐसा भी चौदह में भी हुआ था कि बीजेपी ने अचानक तोड़ दिया था नाता, वो खुद के भरोसे लड़े और Maharashtra में सेकंड लार्जेस्ट पार्टी बन के आए। उद्धव जी ने ये चैलेंज ले लिया है और हम आ, हमारे नीतियों पर अड़िग है और सामाजिक न्याय के लड़ाई में हम गए और सामाजिक न्याय और अति पिछड़ा वर्ग के लिए भी उद्धव जी काम कर रहे हैं, माइनॉरिटीज के लिए भी वो काम कर रहे हैं, उसका हमें अभिमान है। हाँ, आपने कहा कांग्रेस के साथ जाना वगैरह, तो बाला साहेब ठाकरे इमरजेंसी में इंदिरा जी के साथ खड़े थे। तो राजनीति के अंदर जैसा समय होता है वैसे वैसे निर्णय लेना पड़ता है। बीजेपी आज जो लोगों के पास है, आ, वो लोगों के ए, के काम करने के तरीके से हम आहत होने के वजह से उनसे दूर गए थे।
लेकिन शिवसेना बट चुकी है, शिवसेना का तो वोट बैंक फिर बटेगा ना, और नुकसान या लाभ वो किसे पहुंचेगा?
आ, दूसरी कोई बात नहीं, और नहीं, मैं बता रहा हूं, वो नेता हमको छोड़ के गए हैं और बीजेपी ने उनको विवश किया, सब ठीक है ना। अब समय बता देगा तो बता देगा। हाँ, हम सब परिस्थितियों से लड़ने के लिए तैयार है। लेकिन महाराष्ट्र ने, मैं अभी भी कहता हूं कि बिहार का पैटर्न फॉलो करना चाहिए। हाँ, अनिमा जी ने बताया कि कर्पूरी ठाकुर जो सार्वजनिक जीवन में कितने परफेक्ट थे, हाँ, कि उनके बच्चे को इंदिरा आवास के मकान में रहना पड़ा था। तो कर्पूरी ठाकुर जी की भी शताब्दी है, लेकिन ओबीसी को आरक्षण देना, उसके बाद नीतीश कुमार जी की ये बात मुझे बहुत ही ज्यादा दिल से लगी है कि
लेकिन बिहार की बिहार की लड़ाई जितनी सॉर्टेड नजर आ रही है ना, महाराष्ट्र की उतनी ही उलझी हुई नजर आ रही है। और ये सिर्फ सवाल मेरा आपसे नहीं है, बल्कि जो आपका जो सत्ता पक्ष में है महायुति, उससे भी रहेगा।
नहीं नहीं, देखो पूजा जी, एक बात मैं बताता हूं, महाराष्ट्र के अंदर जो समीकरण है वैसा ही समीकरण अभी बिहार में आ चुका है। कांग्रेस, आरजेडी और जेडीयू का वोट परसेंटेज जब hundred percent strike rate Modi ji का था, तब भी आ, वो परसेंटेज 55% के आसपास जा रहा था। तो अभी तो बीजेपी कहीं नहीं है।
ठीक है,
और मैं बता रहा हूं ना, महाराष्ट्र के अंदर भी परसेंटेज वोट वाइज वही रहेगा और बीजेपी यहां पर 30% के अंदर रह जाएगी।
ठीक है।
अलाइज बोल के जो है वो तो गद्दार है पूरे।